हेलो दोस्तों, नमस्कार आप सबको। और आज मैं देखिए कितना टेस्टी और healthy सा आंवले की recipe शेयर कर रही हूँ। ये है आंवले का जैम और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और ठंड में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। आंवला तो सबको पता ही है कि बहुत ही ज़्यादा गुणकारी होता है, बहुत सारा इसमें विटामीन c बहुत सारी होती है, तो इसमें आयरन कैल्शियम भी बहुत होता है, तो इसको खाना बहुत फ़ायदेमंद है। आप इसे बना लें और एक साल तक आराम से खाएंगे। तो ये देखिए, सबसे पहले हम इसके लिए क्या करेंगे, आंवला ले लेंगे। मैंने आंवला लिया है 500gram और ये इसको मैंने अच्छे से धो लिया था, दो बार तीन बार धो लेना है। इसके बाद ये देखिए मैं पानी रख रही हूँ गर्म होने के लिए। तो पहले मैं पानी रखूँगी, पानी एक पतीले में रख दिया, गर्म हो गया, ऐसे खौल गया, पानी खौल जाना चाहिए। इसके बाद हम आंवला डाल देंगे इसमें। एकदम उबल, उबलते हुए पानी में डालने से क्या होता है कि आंवला जल्दी से पक जाता है। तो इस तरीके से डाल दें, ठंडे पानी में डाल के रखो तो वो काफ़ी टाइम लगता है। इस तरीके से आप डालेंगे, देखेंगे पाँच से सात मिनट के अंदर आंवला हमारा हो जाएगा तैयार। तो ये देखिए अब हमारा आंवला हो गया तैयार। अब हम इसको गैस बंद कर देंगे, उतार लेंगे। और इसको देखिए ऐसे बढ़िया सा दिख रहा है। अब हम एक छन्नी में इसको रख के छान लेंगे, रख लेंगे, पानी आराम से निकल जाएगा और आंवला इसमें डाल लेंगे। इस तरीके से एकदम पानी बिल्कुल अलग हो जाएगा। और इस तरीके का हमको इसको थोड़ी देर रखना है, थोड़ा ठंडा हो जाए। अभी तो बहुत गर्म है, आप देख सकते हैं कितना गर्म है, भाप निकल रही है। तो ऐसे इसको थोड़ा ठंडा कर लेना है ना, हमारा हाथ जल जाएगा ना, तो इसलिए ठंडा होने के बाद हम इसका बीज निकाल देंगे। और ऐसे इस तरीके से बहुत ईजिली बीज निकल जाता है। देखिए ऐसे अलग-अलग एक एक फाँके इसके अलग हो जा रही हैं। तो इस तरीके से सारे आंवले का हम बीज निकाल लेंगे और इसके बाद हम करेंगे। देखिए ये इस तरीके से एक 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 अलग अलग निकल जाता है बहुत आसानी से। अगर कच्चा कच्चा निकालोगे तो नहीं निकलेगा। इस तरीके से कर लेंगे हम और सारे के सारे निकाल के रख लेंगे एक बर्तन में। तो देखिए कितना जल्दी जल्दी निकाल रही हूँ मैं और फटाफट निकलता जा रहा है और ये इतना सारा इकट्ठा हो गया। आप लोग इस recipe को ज़रूर बनाइएगा, ये ख़राब नहीं होता है, ये एक साल से भी ज़्यादा चल जाता है। और एक एक चम्मच खाएं, एकदम दवा की तरह काम करेगा। इससे हड्डियाँ भी मजबूत होती हैं, बाल अच्छे होते हैं, स्किन अच्छी होती है। आंवला बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है और पाचन के लिए भी अच्छा है। बच्चों को भी दीजिए, बड़े को, बड़े बुजुर्ग हों उनको, और अपने खुद भी खाएं। ठंडी में आंवला किसी न किसी रूप में हमें ज़रूर खाना चाहिए। तो देखिए मैंने सारे निकाल के रख लिए हैं, इतने बीज निकल गए। अब अभी मेरा हो गया तैयार। अब मैं क्या करूँगी कि इसको एक ग्राइंडर में हमको इसको ग्राइंड कर लेना है। तो ये हमारा अच्छा सा देखिए एक एक अलग है, इस तरीके से इजीली ग्राइंड हो जाता है। तो कोशिश करें कि इसमें पानी डाल के ग्राइंड ना करें, क्योंकि पानी का इस्तेमाल हमें ना के बराबर करना है इसमें। तो पानी डालने से ये चीज़ें स्टोर ज़्यादा रखने में ना दिक्कत होती है, ख़राब होने का डर होता है। तो अगर आपको पीसने में थोड़ा हो तो एक चम्मच करीब पानी डालने। तो इस तरीके से मैंने पीस लिया है। अभी एक बार का है, एक बार और है, तो दो बार करके पूरा करके अच्छे से पीस लूँगी। देखिए इतना भी और बचा है, तो मैंने इसको भी अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। एकदम बढ़िया सा पीसना है हमको, दर दरदरा सा नहीं, अच्छा सा पीस लेना है। इसके बाद ये देखिए चीनी भी जितना आंवला था ना उतनी ही चीनी भी हम लेंगे। तो उसी बर्तन से मैंने नाप के देखिए उतना चीनी भी ले लिया है। और देखिए इतना चीनी हमें चाहिए ही चाहिए पूरी तरह से। और ये अभी मैं लूँगी ये दालचीनी। दालचीनी को मैंने पाउडर बना के रखा हुआ है एक डब्बे में। तो ये देखिए इतना मैं बस दालचीनी ले रही हूँ। और ये इलायची है छोटी वाली, इसको मैं कूट लूँगी और इसके छिलके उतार लेंगे और हमको खाली इसका बीज डालना है। तो इस तरह से इसको कूट के मैं निकाल लूँगी और आराम से ये भी निकल जाता है। इसको भी रख लूँगी और इस तरीके से हाथों से ऐसे ऐसे मसल देंगे और आराम से सारा का सारा छिलका और बीज अलग-अलग हो जाएगा और बीज उसमें थोड़े से पीस भी जाते हैं, कूट जाते हैं तो अच्छे लगते हैं। मैंने कढ़ाई रख दिया है, गर्म हो गया। और इसके बाद अब मैं आंवला देखिए पीसने के बाद ये पूरी जो बॉल थी वो पूरी भर गई है, तो उससे मैंने उसको डाल दिया कढ़ाई में और तुरंत हम चीनी डाल देंगे उसके साथ में। साथ ही साथ हम चीनी डाल के और आंवला एक साथ ऐसे चलाएंगे, इसको मिलाएंगे पहले अच्छे से, लगातार चलाते रहेंगे इसको। इसको हमको एक बात का ध्यान रखना है, इसको चलाते रहना है, ये जलना नहीं चाहिए। और इसको हम कम आंच पे ही बनाएंगे। तो धीरे धीरे ये पकता है। पहले आप देख रहे हैं ये ऐसा दिख रहा है, इसके बाद इसका कलर बहुत ज़्यादा चेंज हो जाता है और बहुत सुंदर दिखता है वो, और काफ़ी टेस्टी भी लगता है, बहुत टेस्टी लगता है ये आंवला, आंवले का जैम। तो देखिए अभी हम इसको लगातार ऐसे चलाते रहेंगे। अभी देखिए इसका टेक्सचर बदल रहा है, पूरा पिघल रहा है ये। धीरे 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 जैसे जैसे चीनी पकती जाएगी उसमें आंवले के साथ में, वैसे वैसे उसका कलर चेंज होता जाता है, तो उससे हमको पता चल जाएगा। और अभी तो ऐसा दिख रहा है ना, थोड़ा सा इसमें उबाल आ गया था तो मैंने दालचीनी डाल दिया है और ये डाल दिया है इलायची, दालचीनी पाउडर और इलायची दोनों ही डाल के एक ही साथ। अब हमें और कुछ डालना ही नहीं है अभी। अभी हम इसको, इसको ऐसे चलाते रहेंगे, चलाते रहेंगे। और एक बात दोस्तों, इसका जो कलर आता है ना ब्राउन ब्राउन सा, वो दालचीनी के कारण तो बिल्कुल नहीं आता, क्योंकि आंवले अपने आप में उसका एक कलर बदलने लगता है चीनी के साथ में, तो वो उसी का कलर होता है। अगर आप दालचीनी नहीं डालोगे, ऐसे ही बनाओगे तो भी उसका कलर वैसा ही ब्राउन आता है, क्योंकि मैं वैसे भी बना के देख चुकी हूँ।
तो ये क्या होता है, दालचीनी बहुत फ़ायदेमंद होती है, पेट के लिए भी काफ़ी अच्छी होती है और हमारे शरीर के लिए भी बहुत अच्छी होती है दालचीनी भी, और मिठासपन सा आता है उसमें, एक फ्लेवर के लिए हम दालचीनी डालते हैं और फ़ायदेमंद भी बहुत है। तो अभी देखिए ये इस तरीके से ऐसे कितना कलर बदल गया है। और छोटी इलायची इसलिए डाल देते हैं ताकि वो किसी भी मीठी चीज़ में छोटी इलायची डालने से उसका एक अलग सा ही टेस्ट आता है, बहुत अच्छा, इसलिए, और खुशबू भी अच्छी आती है, तो इसलिए छोटी इलायची भी डालना चाहिए। तो अभी ये हमारा बन के तैयार हो चुका है। इसको हमको बीच बीच में ऐसे चेक करना होता है उंगलियों पे कि ये इसका चाशनी जो है, चीनी जो हमने डाला है उसे पक सा गया है कि नहीं, होने तो हाथ पे ना चिपकने लगे तो समझ जाओ कि तैयार है। अभी तैयार हो गया। अब ये देखिए मैं आधा नींबू डाल रही हूँ। अब आप सोचेंगे कि नींबू क्यों डाल रही हूँ, क्योंकि आंवला तो ऑलरेडी खट्टा होता है, लेकिन नींबू इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि इसको हमको स्टोर करके रखना है एक साल, या फिर आप जब तक जब तक के लिए ख़त्म ना हो जाए तो स्टोर रखना है इसको। तो हम क्या करेंगे, आंवल नींबू जो हम डालते हैं ना, इससे जो हम चीनी डालते हैं, जब चीनी ऐसे बिना पानी के चीनी पकाते हैं तो वो बाद में जम जाती है, मगर नींबू डालने से वो जमने नहीं पाती है, वो वैसा ही रहेगा जैसा आप बना के रखोगे वैसा ही रहेगा जब तक कि ये आपका ख़त्म ना हो जाए जैम। तो इसलिए नींबू ज़रूर डालना चाहिए, तो इसलिए मैंने डाला था। अभी ये हमारा तैयार हो चुका है। देखिए मैंने गैस बंद कर दिया था, इसको उतार लिया था, और ये देखिए अब ठंडा होने के बाद कुछ ऐसा दिख रहा है। इसको अब मैं एक बाउल में रख रही हूँ पहले। तो देखिए इतना सारा बन के तैयार भी हो चुका, जितना आंवला था उतना ही बन गया ये वापस। तो अभी मैं इसको एक कांच की बॉटल में भर दूँगी, लेकिन हाँ ध्यान रखना है कांच की बॉटल में तब भरना है जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाए। तो ये मैंने इसको बनाने के दो तीन घंटे बाद ही मैं इसको बॉटल में भर रही हूँ। तो अभी ये कभी ख़राब नहीं होगा जब तक कि ये चलता रहेगा। और ये देखिए कितना अच्छा सा सुंदर सा दिख रहा है। अब ये हमारा बन के तैयार हो गया और मैं इसको ढक्कन लगा के रख दूँगी। और इसको मैं फ्रिज में नहीं रखूँगी, फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है, ख़राब नहीं होगा, बाहर ही रखूँगी अलमारी में। तो बस इसी के साथ दोस्तों बाय बाय, मिलती हूँ नई recipe के साथ।